हलो फ्रेंट्स वेलकम डुमाई चैनल जीओ जीओ जीओन आप सभी का मेरे चैनल जीओ जीओन पर हार्दिक स्वागत है पुर्षो के दाए पेट पर तिलके होने का क्या मतलब होता है जी हाँ आज का वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल करने और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें दोस्तों शरीर पर पाए जाने वाले काले निशान जिसको कि हम तिल भी कहते हैं हमारे भविश्य और चरत्र के बारे में बहुत कुछ पताते हैं सामुत्रिक शास्त्र में इन तिलों का अपना एक खास महत्तु भी मान जाता है खास कर कि ये तिल पेट पर हो तो कहने ही क्या दोस्तों इस शास्त्र में महिला और पुर्षों के शरीर पर पाए जाने वाले तिलों का अलग-अलग वर्ण भी किया गया है आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पुर्षों के पेट पर तिल के होने का मतलब बत दोस्तों सामद्रिक शास्त्र के नुसार एदिकसी पुरुष के पेट के दाहिने भाग पर तिल होता है तो यह अत्यन तिशुभ माना जाता है ऐसा माना जाता है कि ऐसे पुरुष बुद्धिमान और महंती होते हैं जिसकी वज़ा से इन्हें जीवन में मान सम्मान या श्प प्रतिष्ठा की प्राप्ति अवश्य होती है ऐसे पुर्षों का बौधिक स्तर औरों से अलग होते हुए देखा जा सकता है जिसकी वड़ा से कभी-कभी इन्हें उच्च पदों पर आसीन देखा जा सकता है दोस्तों यह अत्यंत करात्मत प्रवर्त के होते हैं जिसकी प्रातूनी भी देखा गया है क्योंकि इन्हें बाते करने का बहुत शौक होता है दोस्तों ऐसे पुरुष्ष्ट अध्यात्मिक्ता से जुड़े हुए होते हैं जिसकी वज़ए से इमानदार और सक्चे दिल के होते हैं दोस्तों ऐसे पुरुष्षों का व्यक्तित अत्य पुरुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् माना जाता है इसके अलावा मेलनिन नामक तत्यों के एक ही जगा एकत्रित हो जाने के कारण ये तिल हमें हमारे शरीर पर दिखलाई पड़ते हैं कारण कुछ भी हो सभी की अपनी अलग-अलग मानताएं मानी जाती हैं विज्ञान की माने तो शरीर पर तिलों का पाया जाना तो चाकि अत्वरिद्धिका सूचक या मिलन नामक तत्यों के एकत्रित हो जाने की वज़े से होता है परंत्यदी शास्त्रों की माने खास तो पर शामुद्रिक शास्त्र की तो सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार शरीर पर पाया जाने वाला तिल अपने आप में कई गूर रहा से छिपाए हुए है जो व्यक्ति के भविश और चत के बारे में बहुत कुछ बतलाता है दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगली वीडियो में मैं आप सभी को शरुर के अन्य भागों पर तिल होने का मतलब बताऊंगी आशा करती हूँ कि आज की दी गए सभी जानकारियां आपको बहुत अच्छी लगी होंगी अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रप्या मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें धन्यवाद